उन साथ मोर्चे हैं उन साथ मोर्चों की सैयुंत कारगाणी की बैठा 30 तारिक को उसका उद्घाटन यहां पर 4 मजे होगा ज्यान गौन में उद्घाटन हमारे भार्तियन्ता पार्टी के सस्वी राश्टी अत्हेट शारणी जगल प्रडास नड़ा जी करेंगे 31 तारिक को मल्क की बात पटना सिटी में मानिय राश्टी अर्जक्ष जी सुनेंगे बूद के कारिकरताओं के साथ नमस्कार आप देख रहे हैं लाइफ सिटीज में हूँ आपके स्तार शिवम बीजेपी के राश्टी अध्यक जेपी नड़ा और देश के ग्री मंत्री अमिशा बिहार दोरे पे आ रहे हैं आपको बता दे कि भारतिय जनता पार्टी की सभी मोर्चों की जो बैठक है वो 30 और 31 जुलाई को पटना में होनी है ऐसे में अमिशा के साथ साथ जेपी नड़ा भी दो दिवस्य दोरे पर पटना आ रहे हैं और इसकी पूरी जानकारी जो है वो बिहार बीजेपी के सह प्रवारी हरीज दिवेदी के साथ साथ बिहार बीजेपी के प्रदे सध्यक डॉक्टर संजज अस्वाल दे रहे हैं क् एक बहुत बड़ा कारिकम विहार की राज़ानी पटना में आउजित किया जा रहा है और यह हम सब के लिए भारती जन्ता पार्टी विहार के लिए स्वभाग की बात है कि भारती जन्ता पार्टी ने जो एक नया प्रयोग सुरू किया सभी मोर्चों की सयुक्त कारकाणी की बैठक उसकी पहली बैठक बिहार को मिला और वो पटना में 30 और 31 तारिक को ज्ञान भौन में आजित किया जा रहा है हमारे बिहार के कारकरता हमारे पुदे सद्धाई जी के नेत्यूत में लगातार उस कारकाणी की बैठक को इतिहासी बनाने के लिए सफल बनाने के लिए पिछले कई दिनों से लगातार प्रयास कर रहे हैं और उसी के संदर में मैं भी आके बीच में कुछ संचिप्र जानकारी देने के लिए यहां पर उपस्तित हुआ हूँ भारतियंता पार्टी की जितने मोर्चे हैं युआ मोर्चा किसान मोर्चा महिला मोर्चा पिछडा मोर्चा यसी मोर्चा अल्वसंख्यक मोर्चा एस्टी मोर्चा कुल साथ मोर्चे हैं उन साथ मोर्चों की संदर कारकाणी की बैठक तीस तारिक को उसका उद घाटन यहां पर चार बज़े होगा ज्यान गौन में उद्गाटन अमारे भार्तियंता पार्टी के एसस्वी राश्टी अध्यक शाधनी जगत्प्रटास नड़ा जी करेंगे और तीस तारीक को समापन साम को चार बजे होगा अमारे देश के संसीगरी मंत्री पूर्व राष्टी अध्यक शादनी अमिस साजी करेंगे तीस तारीक को अमारे राष्टी अध्यक जी जब पटना आएंगे तो हमारे पटना सहित पूरे बिहार के कारगरता प्रदेश अध्यक जी के नेत्युप में उनका भब श्वागत करेंगे और हवाई अटे से वो वहाँ चलेंगे फिर अमबेटकर हाइकोन के सामने से अमबेटकर जी का जो इस मारख है वहाँ से लेकर के लोग नायक जैप्रकाज नरायंटी के इस मारख तक रोडसो का आयोजन होगा या रोडसो इतिहासिक हो आम जन्मानस इस रोडसो में भाग ले इस दिशा में हमारी पार्टी की तैयारी चल लही है साथ ही साथ एक और नया प्रयोग भारती जन्ता पार्टी ने प्रारम किया है अभी हैदराबाद में भारती जन्ता पार्टी की कारकाणी की बैठक होई थी और उस दोरान हम लोगों ने तैंग किया कि हमारे जो कारगाणी के मेंबर हैं वो वहां पर जाएंगे और दो दिन तक अलगला छेत्रों में प्रवास करेंगे मोधी जी की सरकार की जो जनाये हैं गरीब काउं गरीब कल्याण के विकास के लिए जो जनाये बनाई गई है उसको जंजन तक पहुंचाना इस दिसा में हैदराबास से वो प्रयोग सबू हुआ और वही प्रयोग बिहार के बिहार प्रदेश में भी हम लोग कर रहे हैं हमारे पार्टी के पदादिकारी और मोर्चे के जो ही पदादिकारी या सदस हैं वो बिहार के 200 विधान सभाव में मोधी सरकार की जो उपलवदिया हैं और यहां पर नितीज सरकार की जो उपलवदिया हैं हमारी जो एल यहां हम जन-जन तक पहुचाएंगे और भारती यंता पार्टी की योजनाय जन-जन तक पहुचाएंगे इस दिसा में हम लोगों ने प्रयास किया है हम लों का प्रयास है कि निस्षित रूप से इस कारकाड़ी से एक अच्छा संदेश बिहार के आम जन्मानस में और पूरे देश में जाएगा उसी की तैयारी के लिए यहां पर कि बैठक आजित की गई है और भारते जन्ता पार्टी के लिए यह बहुत ही गर्व का विशाय है कि पहली बार दो जिवस्तिया राश्टिया मोर्चों की सेयुद कारेकारणी बिहार में बने जा रही है बिहार भाजबा का यह प्रयास है कि यह अपने आप में उधारण बन स हिस्सा भी लेंगे 31 तारीक को मन की बात पटना सिटी में मानिय राश्टिय अर्जक्ष जी सुनेंगे बूद के कारिकताओं के साथ और इसी स्थान पर भारव यह दिन में पार्टी के प्रदेश कार्याले में हमारे सुलह जिला कार्यालों का उधगाटन होगा और साथ जि महर्देश जन्ता पार्टी अपने संगठन के विस्तार के लिए इसको बहुत ही महतुदिये कि हर जिले में अपना पार्टी का कार्याले होना चाहिए हमारे कार्यकरताओं के प्रयास और मेहनत से हम विबिन जिलों में अपने पार्टी कार्याले को अपने मावन में अपने तो आपने साफ तोर पे सुना बिहार बीजेपी के साप्रवारी हरीज दिवेदी हो या फिर बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्य डॉक्टर संजे जैसवाल ने ये पूरी जानकारी दी है और बताया है कि 30 जुलाई को बीजेपी के राष्टी अध्यक जेपी नडड़ा और 31 जुलाई को देश के गरीम मंतरी अमिश्या बिहार दौरे पे आ रहे हैं ऐसे में क्या बिहार की राजनीती में भी कुछ नयार देखने को मिलेगा ये तो आने वाले वक्त पर ही पता चल पाएगा बहराल अब बने रहे हमारे साथ अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्ट से जल्ट सब्सक्राइब करें धन्यवाद